साथियों, देख सकते हैं एक ही प्लांट में डिफरेंट वैरायटी मैं आपको दिखाने वाला हूँ आज। मैंने लगाई थी अलग अलग वैरायटी तीन चार। और बट यहाँ पे ये देख सकते हैं कैसी ड्रॉट कंडीशन है, घास भी बिल्कुल सूख गया है तो बिल्कुल नीचे भी सूख गया है। तो ये काफ़ी धार वाली साइड में है बिल्कुल, यहाँ ढाक के साथ में है। तो ये ड्रॉट कंडीशन है इसको थोड़ी झेलनी पड़ी और इसको कैंकर की भी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है। तो हमने कुछ टाइम पहले, तीन साल पहले हमने इसको टॉप ग्राफ्ट किया था, जिसके sample last to last year से थोड़े थोड़े आने शुरू हो गए। जैसे देख सकते हैं ये इसमें ग्रैनी स्मिथ लगा हुआ है। ग्रैनी स्मिथ में कोई साइज़ इशू नहीं, काफ़ी अच्छा है और पत्ते भी काफ़ी अच्छे इसमें रहे हैं टॉप ग्राफ्ट में। और ये देख सकते हैं ये स्कारलेट टू है, ये भी काफ़ी अच्छा है। और ये देख सकते हैं ये ग्रैनी स्मिथ चैलेंजर है, ये चैलेंजर है, चैलेंजर भी इसमें काफ़ी अच्छा दिख रहा है, देख सकते हैं ये ग्रैनी स्मिथ चैलेंजर है। तो ये भी इसमें काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है। और बाकी दिखाते हैं, ये आपको दिखाया, ये स्कारलेट टू है, ये स्कारलेट टू है। इसमें यहाँ पे साइज़ ठीक ही है, अच्छा लग रहा है, उतना ख़राब नहीं है। और बट इधर इधर को साइज़ काफ़ी बिल्कुल नील है, मतलब बिल्कुल सेवन लेयर के बराबर है। ये बनना भी नहीं है, कलर आ गया है, तो इसमें मुश्किल है साइज़ बनना। तो जो मैंने एक्सपीरियंस किया है स्पर में, वैसे तो मैं स्पर में काम नहीं कर रहा हूँ, जो थोड़ा बहुत ही मैंने लगाया, बहुत कम लगाया है, लेकिन जो स्पर में मैं आपको बता सकता हूँ कि स्पर में आपको स्टार्टिंग में सेल डिवीज़न के टाइम में जितनी स्प्रे आप कर सकते हैं, सेल डिवीज़न अच्छे से करवा सकते हैं, उतना आपको कराना चाहिए। तो अभी मैं आपको वैरायटियाँ दिखा रहा था, ये ग्रैनी स्मिथ आपने देखा, चैलेंजर आपने देखा, स्कारलेट टू देखा, और ये स्कारलेट टू है। और ऊपर वाली साइड को, ऊपर वाली साइड को ये आपका रेड चीफ है, जो ऊपर आपको नज़र आ रहा है ये रेड चीफ है। और ये देख सकते हैं सुपर चीफ, ये सुपर चीफ है सारा। और ये देख सकते हैं ये सुपर चीफ है, इसमें काफ़ी अच्छा साइज़ है। और ये भी सुपर चीफ है और ये भी सुपर चीफ है, ठीक है। और साथ ही साथ अगर मैं दिखाऊं तो एक ये है, ये है ग्रीन गाला, ये ग्रीन गाला है, देख सकते हैं। और इधर आपका फिर से आ गया स्कारलेट टू, पर साइज़ बिल्कुल नील है इस बार, बिल्कुल ही ज़ीरो। कुछ इधर दिक्कत आ गई है, इसको आप निकाल भी सकते हैं अभी टाइम से ही, अगर आपका फ्रूट ख़राब हो गया है तो उसको टाइम से निकाल सकते हैं। इसको इस साल सुंडी ने काफ़ी खाया है फ्रूट, तो उसको आप गिरा सकते हैं अभी भी। उसका जो अगर आपके फ्रूट अच्छे हैं तो उससे डाइवर्ट हो जाएगा दूसरे के लिए, अभी भी टाइम है, थोड़ा बहुत कुछ साइज़ सुइज़ आ जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं एक ही एक ही प्लांट में अलग अलग है। और ये इसमें देख सकते हैं पहले का भी रहा है पुराना, तो इसमें देख सकते हैं साइज़, ये रॉयल है पुराना, सॉरी रेड का है वैसे, ये चित्रा रॉयल है। तो मतलब कलर बहुत लेट आता है। तो इसमें भी देख सकते हैं, ये भी फ्रूट है। तो इसमें लगभग लगभग आपका स्कारलेट टू हो गया और सुपर चीफ हो गया, रेड चीफ हो गया पाँच छः वैरायटियाँ है और granny Smith granny Smith challenger और ग्रीन गाला लेके। तो इस तरीके से आप कहीं पे भी बीच में पॉलिनाइज़र भी बना सकते हैं बहुत सारे। बट मैंने ये तो ये एक्सपेरिमेंटल के प्लांट जाने ही वाला था, बहुत ख़राब था, तब ये लगाया हुआ है। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।